मगर अपने बाई आँख से बहुत परेशान हूँ अपने आप चलती है लोग यूँ समझते हैं कि चलाई गई है जान बूच कर मिलाई गई है एक बार बच्पन में, शायद सन पच्पन में क्लास में एक लड़की बैठी थी पास में नाम था सुरेखा उसने हमें देखा और हमारी आँख बाई चल गई लड़की क्लास छोड़कर बाहर निकल गई थोड़ी देर बात हमें है याद प्रिंसिपार ने बुलवाया लंबा चोड़ा लेक्चर पिलाया हमने कहा जी भूल हो गई वो बोला ऐसा भी होता है भूल में शरम नहीं आती है ऐसी गंदी हरकत करते हो इसकूल में इससे पहले की हकीकत बयान करते फिर चल गई प्रिंसिपार को खल गई हुआ ये प्रणाम की कट गया नाम बमुश्किल तमाम मिला एक काम तो इंटरिवीव में खड़े थे क्यूं में एक लड़की थी सामने अड़ी अचानक मुड़ी नजर उसकी हम पर पढ़ी और आख चल गई लड़की उचल गई दूसरे उम्मीदवार चोंके लड़की का पक्ष लेकर भौके फिर क्या था मार मार जूते चपल फोड़ दिया बकल सिर पर पाउ रखकर भागे लोग बात पीछे हम आगे खबराहत में घुजगए घर में भैंकर पीड़ा थी सर में बुरी तरह हाफ रहे थे मारे डर के काप रहे थे तभी पूचा उस घरवाली ने कौन हम खड़े रहे मौन वो बोली बताते हो या किसी को बुलाओं और इससे पहले की मैं जबान हिलाओं चल गई वो हमारे गुसे के जल गई साक्षा दुरगा सी दीखी बुरी तरह चीखी बात की बात में जुल गए अड़ावसी पड़ावसी मौसा मौसी भती जे मामा मज गया हंगामा चड़ी बना दिया हमारा पैजामा पनियाइन बन गया कुरता मार मार कर बना दिया भुरता हम चीख्ते रहे और पीटने वाले हमें पीटते रहे भगवान जाने कब तक निकालते रहे रोश और जब हमें आया होश तो देखा अस्पताज में पड़े थे डाक्टर और नर्स घेरे खड़े थे हमने अपनी एक आँख खोली तो एक नर्स बोली दर्द कहा है दर्द कहा है हम कहा कहा बठाते और इससे पहले की कुछ कह पाते चल गई चल गई नर्स कुछ नहीं बोली नर्स कुछ नहीं बोली मगर डाक्टर को खल गई बोला बोला इतने सीरियस हो फिर भी ऐसी हरकत कर लेते हो इस हाल में शरम नहीं आती महाबबत करते हो अस्पताल में उन सब के जाते ही आया वाल्ड बॉय देने लगा अपनी राय भाग जाये चिपचाप नहीं जानते आप बात बढ़ गई है डाक्टर को गड़ गई है केस आपका विगड़वा देगा और नहुआ तो मरा हुआ बतला कर जिन्दा ही गड़वा देगा एक दिन सकारे एक दिन सबेरे बाप जी हमारे बोले हमसे क्या कहें तुमसे कुछ नहीं कर सकते तो शादी ही कर लो लड़की देख लो मैंने देख ली है जरा हैल्थ की कच्ची है बच्ची है फिर भी अच्छी है जैसी भी आखिल लड़की है बड़े घर की है फिर बेटा यहां भी तो कड़की है हमने कहा जी अभी क्या जल्दी है वे बोले गधे हो धाई मनके हो गए मगर बात के सीने पर लदे हो वो घर फजगया तो समझ जाओगे खोटे सिक्क्य हो मगर चल जाओगे तब एक दिन भगवान से मिलके भगवान से मिलके धलकता दिल ले, पहुंच गर रुणकी, देखने लड़की, शायद हमारी होने वाली सास, बैठी थी हमारे पास, बोली, यात्रा में तकलीप तो नहीं हुई, और हमारी आख मुई चल गई, वे समझी की मचल गई, बोली, लड़की तो अंदर है, मैं लड़की की माँ हूँ, लड़की को बुलाओं, और इससे पहले के मैं जबान हिलाओं, चल गई दुबारा, उन्होंने किसी का नाम ले पुकारा, फिर जटके से खड़ी हो गई, हमारे बाद जी का सारा प्लान ही धो गई, हम जैसे गए थे लवत आए, घर पहुंचे मूह लटकाए, पिता जी बो पानी में, तू मरो चिल्लू उबर पानी में, नहीं डूप सकते तो आँख फोल लो, नहीं फोल सकते तो हमसे नाता ही थोलो, जब भी कहीं जाते हो, पिट कर ही आते हो, अरे भगवान जाने कैसे चलाते हो, अब आप ही बताईए, अब आप ही बताईए, क्या करूँ, कहां जाओं, कहां तक गुनगाओं अपनी इस आँख के, कमबक्त जूते खिलवाएगी, लाख दो लाख के, अब आप ही समालिए, मेरा मतलब है कोई रास्ता निकालिए, जवान होया वृद्धा, पूरी होया अ केवल एक लड़की, जिसकी एक आँख चलती हो पता लगाईए, और मिल जाए तो काका जी को बताईए